देखिए पिछले बार रिपोर्ट करने के बाद हमको कितने सारे नए नए सूट मिला है केलिस्टेमॉन के ट्रांक लाइन में एक एक नए सूट एक एक नए ब्रांच बन सकता है हार डूर में भी यह जो सारे सूर्ट्स ग्रो किया है इसके कारण है मेज़ोर रूर्ट वार्थ किया था पिछले बार अभी मैं इसे फिर से प्रून करने जा रहा हूं सामार से पहले रिफाइनमेंट की जरूरत होता है इसको इतने सारे जो नए ग्रोथ मिला है इतने तो हमको नहीं चाहिए इन में से जो जरूरत है वो रखके मैं इसे रिफाइन करूँगा स्टोन्स जो मैं रख दिया था यहां रूट को सपोर्ट देने के लिए यह अभी पॉट में सेटल हो गए है अभी स्टोन्स का जरूरत नहीं है बीच बीच में ऐसे जो वीड्स रो होते हैं इसे निकाल देना होता है वीड्स निकालने से जो मिट्टी का पोशन ये खा जाते हैं इसे प्रोटेक्ट किया जा सकता है और मिट्टी को ऐसे हाथ से गुडाई कर दीजिए ऐसे गुडाई करने से क्या होता है इसे मिट्टी में हवा चलने का जो रस्ता है वो खुल जाता है हवा मिट्टी के अंदर चलने से रूट को अच्छे से ऑक्सिजन मिलता है रूट को ऑक्सिजन मिलने से रूट हेल्थ अच्छा रहेगा रूट हेल्थ अच्छा रहने से पेड का हेल्थ भी अच्छा रहता है पहले निकाल देंगे छोटे छोटे सूट्स को जो हमें जरूरत नहीं है इसके बाद फ्रून करने देंगे यहां उपर में जो अन्वान्टिर सूट्स है इसे मैं कर लिया अभी हम ये बड़े वाले ब्रांच इसको निकालेंगे जैसे कि ये जो ब्रांच है ये हमको नहीं चाहिए ये आई पोकर ब्रांच है और एक ब्रांच है यहां नीचे ये ब्रांच हमको नहीं चाहिए इसे हम निकाल देंगे एकदम फ्लास काट कर देंगे, जरूरत मंद ब्रांचेस को छोड़के मैं बाकी सब को प्रून कर दिया, अभी टॉप में काम करना है, और ये ब्रांचेस का जो लेंध है, इसे हमको घटाना है, हर एक को हम काट बैक करेंगे, इसे क्लीप एंग ग्रोव मेथोड कहते हैं, इसे क्या होता है, यहां से ज़्यादा रेमिफिकेशन मिलेगा, यहां से यहां से नैने ग्रोथ मिलेगा, और इस ब्रांच का हेल्द भी अच्छा बनेगा, और जहां मैं प्रून कर रहा हूं, वहां पर एक टान भी मिलेगा, जै यहां पहले कोई ब्रांच नहीं था, यह फॉस्ट ब्रांच था और यह सेकंड ब्रांच था, पुछले बार जब मैं इसे रिपोर्ट किया था, अभी यह दो नए ब्रांच हमको मिल रहा है अब हम इस ब्रांचिस को डिवल्लप करेंगे, यहाँ क्लीप एंग ग्रो मेथोड एप्लाई कर रहा हूँ मैं पहले आन्वान्टेड सूट्स को प्रून कर देंगे अभी देखिए इसका जो लेंथ है इसे हम कम कर देंगे इस जगह से तो क्या होगा यह जो सेकंडरी ब्रांचेस है यह डिवलक करेगा तो में ब्रांच लाइन चेंज हो जाएगा तो हमको इस जगह से एक टार्ण मिलेगा जो वेरिंग से आप टाप्ट करते हैं वो नैचरली यहाँ मिलेगा इसे भी हम ऐसे छोटा कर देंगे सेम ट्रीट्मेंट यहां भी करेंगे यहां भी और पूरे कैनोपी में इसी क्लिप अन गो मिथोड मैं अप्लाई करूंगा जो काम इस पर करना था वो पुरा हो गया कुछ फाइनल टाच देंगे अभी इसे फिर से ग्रो करना होगा समर से लेके मौनसून पूरा यह ग्रो करेगा विंटर से पहले ऑक्तोबर में फिर मैं इस पर काम करने का सोचूंगा क्लीप अन ग्रो बॉंसाई बनाने का एक बहुती पपूलर मेथोड है जो नैचरली पेर का ग्रोथ पैटरन के हिसाब से किया जाता है अलग-अलग स्पीशिस के ग्रोथ पैटरन भी अलग-अलग होते हैं इसे ध्यान में रखते हुए क्लीप अन ग्रो करना होता है इसके ट्रांक और ब्रांच राइन में जो कार्ब आप देख रहे हैं ये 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 सारे कार्ब मैं क्लीप अन ग्रो मेथोड में ही प्राफ किया हूँ ग्रो करना फिर से तून करना ग्रो करना और फिर से तून करना यही इसका में प्रोसेस है इसमें आपको वेरिंग का जरूरत नहीं होता है अगर आप चाहे तो माइन और वेरिंग भी कर सकते हैं तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार झाल